Hello friends, welcome to our YouTube channel. Friends, today we are going to learn about Doda district. Friends, present Deputy Commissioner Doda हैं विकास शर्मा, श्री विकास शर्मा जी। और doda district की जो लिटरेसी रेट है वो है 65.97%। उसके बाद जो जियोग्राफिकल एरिया है doda district का वो टोटल है 8912 स्क्वायर किलोमीटर टोटल जियोग्राफिकल एरिया है। और जो पॉपुलेशन है अकॉर्डिंग टू सेंसस 2011 वो है doda district की 404936। doda district जो है वो फॉरेस्ट से सबसे जो कवर्ड डिस्ट्रिक्ट है, सबसे लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट है जो है doda district. उसके बाद जो विलेजेस हैं वो 406 टोटल विलेजेस हैं doda district में। उसके बाद 237 जो पंचायत्स हैं, 18 तहसील्स में डिवाइड है और 8 जो है ब्लॉक्स हैं, डेवलपमेंट ब्लॉक्स। उसके बाद सेक्स रेशो जो है वो 922 फीमेल्स पर 1000 मेल्स है। और जो doda district है वो सेपरेट डिस्ट्रिक्ट बना था 1948 में। देन कुछ जो doda district का बॉर्डर है वो है अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट से, रामबन डिस्ट्रिक्ट से, किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट से, उधमपुर डिस्ट्रिक्ट से और चंबा डिस्ट्रिक्ट जो हिमाचल प्रदेश के साथ भी है। और जो पूरा डिस्ट्रिक्ट है ये एक हिली एरिया है, पूरा हिली डिस्ट्रिक्ट है, पहाड़ों वाला। जो doda district है वो एक सीनिक स्पॉट है, बहुत खूबसूरत डिस्ट्रिक्ट है और सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट एरिया में स्नोज भी और जो इसके पहाड़ हैं वो हमेशा बर्फ़ों से जो है लदे हुए रहते हैं। वर्जन ट्रैकिंग रूट्स हैं और मैजेस्टिक चिनाब रिवर जो है इस रिवर यहाँ पे जो मेजर जो है चिनाब रिवर जो है यहाँ पे फ्लो करता है। उसके बाद जो लश है इसमें कुछ अट्रैक्शंस हैं जैसे कि द लश वर्धन, लाल द-, दरमन, दल दरमन, उसके बाद द्यूदार और द्यूदार के जो पेड़ हैं, द्यूदार के जंगल जो हैं वो परस्तीन जामिया मस्जिद ज़ियारत हैं। उसके वस्कुनाग टेम्पल है, इसमें कैलाश यात्रा होती है, गुप्त गंगा यहाँ से ही जो है बहती है। ये कुछ अट्रैक्टिव पिलग्रिमेज हैं, पिलग्रिमेज हैं इसकी, अ, doda district की। ये doda district के साथ में कुछ जो है रियल ट्रीट्स है, एडवेंचर्स की बहुत ज़्यादा, न्यूमरस हाइकिंग है यहाँ पे, कैंपिंग होती है यहाँ पे, ट्रैकिंग होती है, ट्रैकिंग जोन्स भी है यहाँ पे बहुत सारे। कुछ जो मेन अट्रैक्शंस है doda district की, जो टूरिस्ट डेस्टिनेशंस हैं, जैसे गणपत ब्रिज हो गया, ये भी चनाब रिवर पे है, गणपत रिज ब्रिज जो है फेमस ब्रिज है doda district का। उसके बाद भद्रवाह की जो सिटी है वो इसे छोटा कश्मीर भी कहा जाता है, ये भी doda district में आता है। उसके बाद जो यूनिवर्सिटी कैंपस है भद्रवाह में, जम्मू यूनिवर्सिटी का एक कैंपस है भद्रवाह डिस्ट्रिक्ट में। उसके बाद गत्था पार्क, पार्क है, ये भी doda district की मेन अट्रैक्शन है। उसके बाद छतरगला है, उसके वाटरफॉल भलेसा का, ये भी एक मेन अट्रैक्शन है यहाँ की।
देन उसके बाद बच टॉप आ गया, एक जगह का नाम है, टॉप है ये। उसके बाद जय घाटी भद्रवा, ये भी एक बहुत अट्रैक्टिव प्लेस है भद्रवा में। और जो टी आर सी एट तेलीगढ़, ये जो है यहाँ पे जो है स्नो टाइम में लोग यहाँ पे विजिटिंग करते हैं और यहाँ पे रात को रुकने के लिए बहुत अच्छी फैसिलिटी है। देन उसके बाद आ गया पादरी टॉप, उसके बाद क्लेयर वैली, उसके बाद कैलाश कुंड आ गया, ये भी एक होली प्लेस है। और देन उसके बाद भद्रवा फोर्ट आ गया। देन उसके बाद नेक्स्ट आ गया चिंता वैली, ये भद्रवा में आती है। उसके बाद सियोज मेडो, ये भी बहुत खूबसूरत जगह है, इसे क्राउन ऑफ भद्रवा भी कहा जाता है। उसके बाद पादरी आ गया, ये भी बहुत खूबसूरत जगह है। उसके बाद सरतिगल आ, सरतिंगल आ गया। उसके बाद यहाँ की कुछ जो मेन लैंग्वेजेस हैं doda district की, वो है कश्मीरी, कश्मीरी और उर्दू यहाँ की जो है मेन लैंग्वेजेस हैं। उसके बाद एक और लैंग्वेज है जो भद्रवाही लोकली लैंग्वेज जो है वो भद्रवाही है, वो भी यहाँ पे यहाँ की मेन लैंग्वेज है। उसके बाद क्रॉप्स, यहाँ की जो मेजर क्रॉप्स है, यहाँ पे बार्ले होता है, मेज़ होता है, वीट होता है और पैडी यहाँ की जो है मेजर क्रॉप्स हैं। ये कुछ थी मेन इंपॉर्टेंट चीज़ जो थी doda district के बारे में। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching, letscrackit।